कर्मण्यवाधिकारस्ते मां फलेषु कदाचन। महाभारत के उस विध्वंसकारी युद्ध के अंदर भगवान कृष्ण ने अर्जुन को कर्मा का उपदेश देते हुए यह समझाया था कि हे वत्स, कर्म करने पर इंसान का अधिकार होता है, उस कर्म से मिलने वाले फल पर इंसान का कोई अधिकार नहीं होता है। हमारी आज की जो Class है दोस्तों, वो कर्मा के उसी कॉन्सेप्ट पर आधारित है जिसे हम हमारी लैंग्वेज में कर्म, कांड, कार्य या फिर verb कह करके संबोधित करते हैं। खमागणी, स्वागत है आप सभी का आपके अपने ऑनलाइन एजुकेशन प्लेटफॉर्म पर, जहां मैं आपका सारथी एक बार फिर से आपके सामने खड़ा हो चुका हूं अपना वो जादुई पिटारा लेकर के जिसके अंदर होता है आपके लिए बहुत कुछ। इस बहुत कुछ की अगर हम बात करें तो ये बहुत कुछ वो सब कुछ होता है जो हर किसी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के अंदर आपके सिर का दर्द बनता है दोस्तों। तो आइए शुरू करते हैं आज की Class लेके प्रभु का नाम। आज की Class जो है दोस्तों वो verb से रिलेटेड है और verb की जो इंपॉर्टेंस है, verb की जो महत्वता है वो इंग्लिश लैंग्वेज में किस हद तक है वो आपको नेक्स्ट स्लाइड के जरिए मैं समझाऊंगा। ये देखिए दोस्तों, जैसे एक ह्यूमन बॉडी के अंदर उसका जो हार्ट होता है वो उसकी पूरी बॉडी को जनरेट करता है, वैसे ही सेंटेंस का जो verb होता है वो पूरे सेंटेंस के एलिमेंट को जनरेट करता है, पूरे सेंटेंस के एलिमेंट को जो है वो मेंटेन करता है दोस्तों। देखिए कि verb का जो, verb की जो कनेक्टिविटी है, verb का जो रिलेशन है वो सेंटेंस के अदर एलिमेंट के साथ में कहां कहां और किस हद तक जो है वो जुड़ा हुआ रहता है। देखिए अगर verb जो है वो यहां है तो हम कहेंगे कि verb की रिलेशन जो है वो सब्जेक्ट के साथ भी जुड़ी हुई होती है। बिल्कुल सेंटेंस में verb जो है वो सब्जेक्ट को भी इफेक्ट करता है। Verb जो है वो सब्जेक्ट के साथ साथ में ऑब्जेक्ट एंड कॉम्प्लीमेंट को भी इफेक्ट करता है मेरे दोस्त। ऑब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट को भी जो है वो verb इफेक्ट करती है। इसके अलावा verb जो है वो सेंटेंस में adjectives, adverbs, prepositions, time and tense जैसे सभी एलिमेंट को जो है वो इफेक्ट करता है। तो verb की जो इंपॉर्टेंस है वो सेंटेंस के बेस पर कितनी महत्वपूर्ण साबित होती है ये आपको ये पिक्चर बेहद ही अच्छी तरीके से समझा रही होती है। मगर competitive exams की अगर हम बात करें तो इतने से होने वाला कुछ भी नहीं है। तो इस सेशन के अंदर, आज के इस सेशन के अंदर हम verb के बेसिक कॉन्सेप्ट को जो है वो पढ़ना शुरू करेंगे, समझने की कोशिश करेंगे। क्योंकि देखिएगा दोस्तों, किसी भी चीज का जो अंत होता है वो एक बड़े लेवल तक होता है, एक बड़े, एक बहुत कुछ समागम के साथ होता है, मगर उसकी शुरुआत जो होती है ना वो अगर हमें ढंग से नहीं हो तो कहीं ना कहीं पर हम उस चीज को थोड़ा बहुत जो है वो लैप्स करते ही करते हैं। तो आज का जो ये सेशन है वो हम लोग verb के बेसिक से शुरू करने वाले हैं। मगर verb का बेसिक समझाऊं मैं उसके पहले मैं आपको ए एस हॉर्नबी अंकल के बारे में कुछ बताना चाहता हूं दोस्तों। ए एस हॉर्नबी जो है वो एक बहुत बड़े ग्रामेटियन हुए हैं जिन्होंने verb से रिलेटेड फाइव जो है वो इंग्लिश के सेंटेंस पैटर्न दिए थे। आइए डिस्कस करते हैं ए एस हॉर्नबी और उनके पैटर्न के ऊपर कि वो क्या कहते हैं। हम बात करेंगे सबसे पहले ए एस हॉर्नबी के बारे में। मैं आपको एक चीज और बता देता हूं, ए एस हॉर्नबी वही इंसान है जिन्होंने डिक्शनरी बनाई थी, जिन्होंने डिक्शनरी जो है वो दुनिया के सामने वो लेके आए थे, क्योंकि उन्होंने इंग्लिश लैंग्वेज की इंपॉर्टेंस को शब्दों में और उसके छोटे-छोटे यूनिट्स के अंदर जो है वो महसूस की थी। और एस हॉर्नबी के जितने भी कॉन्सेप्ट आप देखोगे वो English Grammar के बहुत ही बेसिक और छोटे-छोटे कॉन्सेप्ट्स पर आधारित है। हमारी आज की जो verb की Class है वो ए एस हॉर्नबी अंकल के बिना अधूरी है। तो सबसे पहले verb शुरू करें उसके पहले ए एस हॉर्नबी अंकल को पढ़ना बहुत जरूरी है। ए एस हॉर्नबी ने जो है वो इंग्लिश लैंग्वेज के फाइव पैटर्न्स जो है वो बताए। इवन कि इन्होंने यहां भी कह दिया था कि इंग्लिश लैंग्वेज जो है वो इन पांच पैटर्न के अंदर समाहित है, इसके बाहर कुछ भी नहीं है, सिर्फ पांच, ना तो छह ना चार, सिर्फ पांच। ठीक है, चलिए वो पांच पैटर्न कौन से थे और वो पांच पैटर्न verb के बेस पर हमारे लिए कैसे इंपॉर्टेंट होते हैं। आने वाले कॉन्सेप्ट जो हैं वो आपके इन्हीं पांच पैटर्न पर आधारित होंगे। इवन की इसके साथ ही एक चीज और सुन लेना आप लोग, इसके साथ ही verb से रिलेटेड जितने भी टॉपिक है ना, जहां पर मैं बात करूंगा एक्टिव पैसिव की, जहां पर मैं बात करूंगा टेंस की, जहां पर मैं बात करूंगा अदर सारे एलिमेंट्स की, ए एस हॉर्नबी के ये फाइव पैटर्न्स जो हैं वो आपको पूरी की पूरी जो है वो ग्रामर की जर्नी के अंदर इफेक्ट करेंगे आपको। तो वो बाद में जाकर के आपको समझने पड़े, सीखने पड़े, परेशान होना पड़े, उसके पहले आप पहले देख लो इनको एक बार। ए एस हॉर्नबी का पहला पैटर्न कहता है सेंटेंस जो होता है वो एस प्लस वी पैटर्न पर भी बन सकता है। एस प्लस वी पैटर्न के अंदर एस जो होता है वो तो होता है सब्जेक्ट, मगर जो वी होता है उसको कहते हैं verb. Verb. अब देखो ये बड़ा एक बहुत, बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज यहां पर मैं आपको समझा देता हूं। ए एस हॉर्नबी के अकॉर्डिंग सेंटेंस जो होता है दोस्त मेरे, जो सेंटेंस होता है उस सेंटेंस के दो पार्ट होते हैं। पहला पार्ट होता है सब्जेक्ट और दूसरा पार्ट होता है प्रीडिकेट। प्रीडिकेट क्या होता है, आइए बात करते हैं प्रीडिकेट के बारे में। प्रीडिकेट जो होता है वो सेंटेंस में सब्जेक्ट के अलावा, सेंटेंस में सब्जेक्ट के अलावा सब्जेक्ट के लिए जितनी भी चीजें, अ, जो है वो यूज की जाती है, सब्जेक्ट के बेस पर जितनी भी ग्रामेटिकल या ग्रामर के जितने भी जो है वो, अ, पार्ट्स यूज किए जाते हैं वो सारे प्रीडिकेट का हिस्सा कहलाते हैं। प्रीडिकेट की अगर हम बात करें तो उसके अंदर आपके helping verb, main verb, object, complement, adverb, adjective बहुत कुछ आता है। या फिर यूं कहें कि सेंटेंस में सब्जेक्ट को अलग कर दो, सिर्फ बाकी का जो बचा हुआ पार्ट है वो पूरा प्रीडिकेट कहलाता है। मगर सुनना अब ध्यान से, प्रीडिकेट की एक डेफिनेशन है। क्या डेफिनेशन है प्रीडिकेट की? डेफिनेशन ये है कि प्रीडिकेट जो है वो बिना verb का प्रीडिकेट नहीं होता।
यानी कि जिस ग्रुप के अंदर verb नहीं होगी वो ग्रुप प्रेडिकेट कहलाएगा ही नहीं। समझ में आई आपकी बात? जिस ग्रुप के अंदर verb नहीं है वो ग्रुप प्रेडिकेट की कैटेगरी में आता ही नहीं है। ये प्रेडिकेट की डेफिनेशन साफ कहती है। अच्छी बात है। तो कहने का मतलब ये हो गया कि हम कान ऐसे पकड़े या कान ऐसे पकड़े, अगर हम कान ऐसे पकड़ते हैं तो हम ये भी कह सकते हैं कि भाई प्रेडिकेट के बिना जो है वो सेंटेंस अधूरा है। अगर कान को सीधा पकड़े ना तो हम क्या कहेंगे कि बिना verb के सेंटेंस अधूरा है। सॉरी, बिना verb के जब प्रेडिकेट अधूरा है और बिना प्रेडिकेट के सेंटेंस अधूरा है, इसका मतलब आप सीधा कान पकड़ के सीधा कह दो ना कि बिना verb के सेंटेंस अधूरा है। तो एएस हॉर्नबी ने साफ कह दिया था कि बिना verb के सेंटेंस होता ही नहीं है। जिस ग्रुप के अंदर सेंटेंस की डेफिनेशन क्या होती है, सेंटेंस की डेफिनेशन क्या होती है, अ ग्रुप ऑफ वर्ड्स, शब्दों का समूह with verb with complete sense, यह सेंटेंस की डेफिनेशन है। यानी ऐसा समूह शब्दों का जिसके अंदर verb हो और verb के साथ साथ में वो ग्रुप जो है एक सेंस कैरी करे, एक अर्थ कैरी करे, उसी को सेंटेंस कहेंगे। तो डेफिनेशन के बेस पर भी, सेंटेंस के डेफिनेशन के बेस पर भी हम कह सकते हैं कि बिना verb का सेंटेंस नहीं होता। और एएस हॉर्नबी के कॉन्सेप्ट के बेस पर भी हम ये कह सकते हैं कि बिना verb का प्रेडिकेट नहीं होता और बिना प्रेडिकेट के सेंटेंस नहीं बनता, मतलब कि बिना verb का सेंटेंस होता ही नहीं है। तो अब आप समझ गए होंगे कि verb का किसी भी सेंटेंस को बनाने में, किसी भी सेंटेंस को मैनेज करने में क्या महत्वपूर्ण रोल रहा होगा या क्या महत्वपूर्ण रोल रहता होगा, ये आप फील कर सकते हो मेरे भाई, मेरे दोस्त। तो पैटर्न की हम अगर बात करें तो verb जो है वो एएस हॉर्नबी के पाँचों पैटर्न का एक बहुत ही महत्वपूर्ण हिस्सा रहा है, रहा है। एएस हॉर्नबी के अकॉर्डिंग verb जो होती है ना, एस प्लस वी पैटर्न में हेल्पिंग verb भी verb कहलाएगी और मेन verb भी verb कहलाएगी मेरे दोस्त। यानी कि अगर मैं ये कहूँ कि Ram is playing, Ram is playing, तो यहाँ पर इज जो है वो हेल्पिंग verb है। ये हम लोग सभी जानते हैं क्योंकि हम लोग ये जो है वो फिफ्थ सिक्स्थ सेवंथ में ये चीजें हमको टीचर ने बहुत बार पढ़ाई है इंग्लिश में, है ना। प्लेइंग जो है वो आपकी मेन verb होगी, मुख्य क्रिया हो गई है आपकी। मगर एएस हॉर्नबी कहते हैं कि ये दोनों जो है वो verb ही काउंट होगी, ये verb ही काउंट होगी। एएस हॉर्नबी का जो सेकंड पैटर्न है वो कहता है कि S plus V plus O pattern, यानी कि sorry S plus V plus C pattern. देखिए यहां पर ये सी क्या है, सी का मतलब यहां होता है कॉम्प्लीमेंट। क्या होता है? कॉम्प्लीमेंट। कॉम्प्लीमेंट का हिंदी में अगर मैं आपको बताऊं तो मैं कह सकता हूं कि आप ये कह दो पहचान, एक तरह की पहचान या एक तरह की अवस्था। क्या है ये? पहचान या अवस्था, मगर किसकी? ये अवस्था होगी सब्जेक्ट की। बिल्कुल, जो सब्जेक्ट होगा उसकी जो पहचान या उसकी जो अवस्था है वही आपका कॉम्प्लीमेंट होता है। कैसे? बहुत सारे सेंटेंस यूज करते हो आप एएस हॉर्नबी के इस पैटर्न के कई सारे सेंटेंस यूज करते हो आप लोग। जैसे आप सिंपल सेंटेंस कह दो I am a boy, मैं हूँ क्या? एक लड़का, एस प्लस वी प्लस ये बॉय क्या है? सी, ये कॉम्प्लीमेंट है, जो कि आई की पहचान एक बॉय के तौर पर शो कर रहा है। एस हॉर्नबी ने भी ये पैटर्न दिया था। उन्होंने कहा था कि सेंटेंस जो होता है उसके अंदर कॉम्प्लीमेंट नाम का एक, एक, एक एलिमेंट होता है जिसका यूज सब्जेक्ट की पहचान के तौर पर किया जाता है या उसकी अवस्था के तौर पर किया जाता है। इसके जीते जागते कई सारे एग्जाम्पल आपके सामने होते हैं। अब सुनना गौर से, यहाँ पर जिस टेंस की verb आप लगाओगे पहचान उसी टेंस में शो होगी। जैसे I am a boy, तो यहाँ पर ये प्रेजेंट का सेंटेंस हो गया। अगर आप कहते हो कि once upon a time there was a king, एक समय की बात है एक राजा था, तो वॉज लगाते ही वो पास्ट का सेंटेंस बन जाएगा। इवन कि आप अगर ये कहते हो I will be a doctor in my life, तो यहाँ पर will be लगाते ही जो है वो आपका फ्यूचर का सेंटेंस बन जाएगा। तो एस हॉर्नबी अंकल ने सेकंड पैटर्न के अंदर verb और कॉम्प्लीमेंट के संबंध को बताया था। ये तो इजी बात है, ये समझ में आई भी, आ भी गई होगी मेरे सारे स्टूडेंट्स को, मुझे पता है इतना आप होशियार हैं कि आप ये समझ गए होंगे। अब आगे देखो मेरी बात थोड़ा, अ, ध्यान से सुनना, क्या कि जब आप S plus V plus C pattern का कोई सेंटेंस बनाते हो ना, तो उसमें दो चीजें कंपलसरी हो जाती है। क्या? एक तो ये कि verb के बाद में सब्जेक्ट और verb के बाद में आपके कोई ना कोई नाउन आनी चाहिए, नाउन संज्ञा। जब यहाँ पर कोई नाउन होगी ना तभी ये verb जो है वो आपकी जो है वो आपका, अ, कहने का मतलब है कि वो आपकी S plus V plus C pattern वाली verb होगी। और S plus C plus, S plus V plus C pattern वाली verb को जो है वो बी फॉर्म कहते हैं, या फिर इसका दूसरा नाम है लिंकिंग फॉर्म। क्या है? बी फॉर्म या लिंकिंग फॉर्म, जिसे हम स्टेट फॉर्म भी कहते हैं। S plus V plus C यानी कि जिस verb के बाद में नाउन आए, कॉम्प्लीमेंट आए, उस verb को लिंकिंग फॉर्म या बी फॉर्म कहते हैं। ध्यान रखना, याद रखनी है ये चीजें, भूलनी नहीं है, क्योंकि आप verb पढ़ रहे हैं, सुन लेना कान खोल के। और verb जो है वो पूरी बेस होती है सेंटेंस की, जान होती है, उसका दिल होता है। अगर वो धड़कना बंद हो गया तो इंसान मर जाता है भाई, तो आपका सेंटेंस भी मर जाएगा अगर आपको verb की नॉलेज नहीं है। तो ये पूरा सेशन जो है ना बड़े ध्यान से और पूरा पूरा अटेंटिव होकर के सुनना आप, क्योंकि बहुत कुछ देके जाऊँगा मैं यहाँ पर आपको, ठीक है। चलिए आगे। तो कहने का मतलब यह हो गया कि जब verb के बाद में नाउन यानी कि आपके इज, आर, वॉज, वर है ना, इनके बाद में अगर कोई नाउन आएगी तो ये is, are, am, was, were, will be, shall be जो है ना, ये आपकी बी फॉर्म या लिंकिंग फॉर्म कहलाएगी। क्लियर है बात, कोई प्रॉब्लम नहीं है यहाँ पर। और एक चीज सुन लेना, इस तरह के सेंटेंस में S plus V plus C वाले जो सेंटेंस होते हैं उसके अंदर जो ये इज वगैरह होते हैं ना, ये आपकी मेन verb कहलाएगी।
ये मेन verb हो गया मेरे दोस्त, ये हेल्पिंग verb नहीं होगी, ये मुख्य क्रिया होगी। कब? जब आप S plus V plus C pattern पर सेंटेंस बना रहे हो, तब आपकी जो इज आर एम है, वॉज वर है, विल बी शैल बी है, ये उस सेंटेंस में मुख्य क्रिया मेन verb के तौर पर यूज ली जाती है, जिन्हें बी फॉर्म या लिंकिंग फॉर्म या स्टेट फॉर्म कहकर के संबोधित किया जाता है। मैं इस बात पर जोर इसलिए दे रहा हूं क्योंकि अगर आपने इन verb के बाद में is are am, was were, will be shall be के बाद में अगर आपने verb की आईएनजी फॉर्म यूज की ना, तो वहां पर ये is are am, was were, will be shall be ये हेल्पिंग verb बनते हैं। ध्यान रखनी है ये चीज। इसलिए मैं आपको कह रहा हूं बार बार क्या कि S plus V plus C pattern वाले जो सेंटेंस हैं उसमें जो is are am, was were, will be shall be आते हैं वो मुख्य क्रिया है, वो मेन verb है। ये कान खोल के सुनना आप। आगे देखो, तीसरा पैटर्न जो है ए एस हॉर्नबी का, वो कहता है कि S plus V plus O, O मतलब हो गया ऑब्जेक्ट। अब देखना यहां पर, यहां पर एक चीज और सुनना, देखना यहां पर verb के बेसिक जो है ना कैसे निकल निकल के बाहर आते हैं। देखना ऑब्जेक्ट जो है ना, आप अगर गौर करोगे ना तो हमारा पहला पैटर्न भी कुछ इस तरह से था। कौन सा? S plus V plus C pattern, जो हम अभी आगे आगे पढ़ के आए हैं, सेकंड पैटर्न। सेकंड पैटर्न और थर्ड पैटर्न में डिफरेंस क्या है, अंतर क्या है? यह है कि यहां कॉम्प्लीमेंट है, यहां ऑब्जेक्ट है, यहां कॉम्प्लीमेंट है, यहां ऑब्जेक्ट है। मगर हम कैसे डिसाइड करेंगे कि ये ऑब्जेक्ट है और ये कॉम्प्लीमेंट है? या फिर एक क्वेश्चन और, एक सवाल और पूछता हूं मैं आपसे, कैसे बता दोगे कि verb के बाद आने वाली हर चीज ऑब्जेक्ट होती है या verb के बाद आने वाली हर चीज कॉम्प्लीमेंट ही होती है? कैसे कहोगे आप? देखो मैं आपके सामने एक सेंटेंस लिखता हूं यहां पर, क्या मैंने कह दिया कि I am a doctor. दूसरे मैं लिखता हूं आई प्ले फुटबॉल। तीसरे मैं लिखता हूं आई प्ले विथ राघव। तीन सेंटेंस हैं यहां पर, और तीनों सेंटेंस आप देखोगे यहां तक कि तो गणित आपके समझ में आ गई होगी कि सर ये तो verb है, ये भी verb है, ये भी verb है। यहां पर मैंने आपको अभी सेकंड वाले पैटर्न में यही सिखाया था कि जब S plus V plus C वाले पैटर्न में जो वी होता है, verb होती है, वो मेन verb कहलाएगी। तो यहाँ पर एम जो है वो मेन verb है, और इसके बाद में जो आ रहा है अ डॉक्टर, ये आपका कॉम्प्लीमेंट होगा, क्योंकि ये डॉक्टर जो है ना ये आई की पहचान है। कैसे? तो डॉक्टर कौन है? आई। आई क्या है? डॉक्टर है। तो दोनों एक दूसरे के लिए यूज किए गए, डॉक्टर आई के लिए यूज किया गया, आई डॉक्टर के लिए यूज किया गया है। तो यहां पर आई की अवस्था एक डॉक्टर के तौर पर दिखाई जा रही है। इसका मतलब यह हो गया कि इसमें S plus V plus C वाला पैटर्न लग रहा है। तो यहां पर हम कहेंगे कि verb के बाद में जो एलिमेंट आया है ना, ये हमारा कॉम्प्लीमेंट ही होगा, क्योंकि ये सब्जेक्ट के लिए यूज हुआ है।
ये देखो, ये सब्जेक्ट के लिए यूज होता है। जब कॉम्प्लीमेंट सब्जेक्ट के लिए होगा तो वो कॉम्प्लीमेंट ही होगा, ध्यान रखना, ठीक है। इन दोनों को जोड़ने वाली जो ये verb है ना, ये वाली verb, ये लिंकिंग verb कहलाएगी। मैं ऐसे कोई Class ले रहा था तो किसी स्टूडेंट ने मुझे पूछ लिया कि सर लिंकिंग verb की डेफिनेशन क्या होती है? तो लिंकिंग verb की डेफिनेशन यही होती है, जो सब्जेक्ट को कॉम्प्लीमेंट से जोड़े वो लिंकिंग verb कहलाती है। और ये काम आपका is are am was were will be shall be करती है। कब? जब उनके बाद में कोई नाउन आए, और हमेशा नाउन ही होगा। देखो डॉक्टर क्या है, डॉक्टर भी तो एक कॉमन नाउन है, तो नाउन आ रही है यहाँ पर। तो ये verb जो है वो आपकी मेन verb तो है, मगर वो बी फॉर्म है, वो लिंकिंग फॉर्म है, वो स्टेट फॉर्म है, क्योंकि वो आई की स्टेट दिखा रही है, ठीक है। आगे चलो, तो यहाँ पर तो verb के बाद आने वाला जो एलिमेंट है वो कॉम्प्लीमेंट है। यहाँ पर verb के बाद आने वाला ये एलिमेंट क्या है? I play football, तो ये आपका ऑब्जेक्ट होगा, ये आपका ऑब्जेक्ट होगा। कैसे? यही तो, यही तो समझना है कैसे, वो मैं आपको यहाँ समझाऊँगा, यहाँ नहीं समझाऊँगा। अब आगे देखो, I play, यहाँ पर भी देखो प्ले के बाद में एक एलिमेंट दे रखा है कोई ना कोई, I play, तो ये आपका एडवर्बियल है, एडवर्बियल है। यहाँ पर ना तो कॉम्प्लीमेंट है ना ऑब्जेक्ट है। ये चीजें जो है ना मेरे उन स्टूडेंट के लिए हैं जो सपने देखते हैं कि वो SSC क्लियर करें, मगर वो दूर दराज किसी छोटे गाँव के अंदर तकलीफें झेल रहे हैं, परेशानियाँ झेल रहे हैं, अपॉर्चुनिटीज नहीं मिल रही हैं उनको, है ना। और जो कोई भी कहीं पर भी गिने चुने कुछ यूट्यूब वीडियोस अगर वो खोल लेते हैं फ्री ऑफ कॉस्ट पढ़ने के लिए, क्योंकि परिस्थितियाँ सबकी जो है वो मोहताज नहीं होती है, परिस्थितियाँ हर एक इंसान की अलग-अलग होती हैं। किसी के पास पैसा होता है अच्छी जगह जाकर के रह करके कोचिंग करने के, किसी के पास नहीं होते हैं तो वो अपने पास में जितने भी सीमित संसाधन होते हैं उसके अनुसार पढ़ने की कोशिश करते हैं। तो उन बच्चों में जब भी वो कभी किसी से पढ़ने की कोशिश करते हैं तो टीचर जो होते हैं, जो यूट्यूब पर आते हैं, जो पढ़ाते हैं, वो सीधा उनको एक एडवांस लेवल से शुरू कर देते हैं। उनको कोई मतलब नहीं है कि बच्चा उसको verb किससे कहते हैं, ऑब्जेक्ट किससे कहते हैं, उसको पता है या नहीं पता है, नहीं पता है, उनको कोई मतलब नहीं है। मगर हमें फर्क पड़ता है, Digital tyari को इस चीज का फर्क पड़ता है कि दूर दराज गाँव के अंदर जहाँ पर प्रॉपर लाइट नहीं, जहाँ पर प्रॉपर, अ, व्यवस्था नहीं है, वहाँ पर एक बच्चा अगर कुछ उम्मीदें पाल रहा है, कुछ सपने देख रहा है, तो उनको साकार करने के लिए जो तरीके हैं वो यहाँ से आपको प्रोवाइड करवाए जाते हैं। तो आपके बेसिक चीजें जो है ना, ये उन बच्चों के लिए हैं जिनका बेसिक बहुत ज्यादा कमजोर है, है ना। और जिन स्टूडेंट को सब कुछ आता है, जिनके, जो इनके बारे में पहले जानते हैं, आप लोग भी बने रहिएगा, क्योंकि क्या पता जब आप इसका एडवांस लेवल देखें तो ये चीजें आपको कहीं ना कहीं पर जो है वो इफेक्ट करेगी, कहीं ना कहीं पर आपके, अ, समझने का एक पॉइंट ऑफ व्यू जो है ना, आपके खुद के समझने का जो एक पॉइंट ऑफ व्यू है उसको थोड़ा सा वाइल्ड करेगी ये, है ना, थोड़ा सा वाइड करेगी ये। तो इस चीज के बारे में अपन थोड़ा सा देखते हैं। चलिए मेरे दोस्त, तो यहाँ पर कॉम्प्लीमेंट वाला तो सिनेरियो क्लियर हो गया, मगर ये फुटबॉल और ये विथ राघव, ये एडवर्ब और ऑब्जेक्ट है या ये ऑब्जेक्ट है और ये एडवर्ब कैसे हुआ, सुनना। अब देखो एएस हॉर्नबी का जो तीसरा पैटर्न है ना, S plus V plus O pattern, उसमें ये कहता है कि ओ का मतलब हो गया ऑब्जेक्ट। ऑब्जेक्ट क्या होता है पता है आपको? ऑब्जेक्ट को हिंदी में बोलते हैं कर्म।
है ना। जैसे कि कृष्ण ने कहा था ना कि verb क्रिया करने पर, क्रिया पर अधिकार होता है, कर्म पर अधिकार नहीं होता है। तो ये कर्म है, कर्म यानी कि फल की इच्छा नहीं करनी चाहिए, तो ये वो फल है अपना, ध्यान रखना, सॉरी कर्म क्या फल है ये, ठीक है। अब सुनना ध्यान से, क्या कि यहां पर जो ये verb है ये अपने बाद में ऑब्जेक्ट प्रोड्यूस करती है या नहीं करती है, और कौन सी verb है जो अपने बाद में ऑब्जेक्ट प्रोड्यूस करती है। और, और, और सुन लो, verb के बाद आने वाला एलिमेंट ऑब्जेक्ट है, इस चीज का डिसाइड कैसे करेंगे, इस चीज का कंफर्मेशन हम कैसे लेंगे, तो देखना एएस हॉर्नबी ने कहा था कि verb पे आके आप दो verb से दो सवाल पूछो, एक तो पूछो व्हाट, एक पूछो हुम। व्हाट मतलब क्या, हुम मतलब किसे। Verb से दो क्वेश्चन पूछने हैं, व्हाट और हुम। अगर व्हाट और हुम आपकी verb आंसर प्रोवाइड करवा देती है तो व्हाट और हुम का आंसर ही आपका ऑब्जेक्ट होगा, यानी इसका आंसर ही ऑब्जेक्ट है मेरे दोस्त। ये एक ट्रिक है। कैसे, वो, वो वाला सेंटेंस मैं यहां वापस लिख रहा हूं, देखो आई प्ले फुटबॉल। अब देखो यहां पर I play, I play what, what से सवाल बनाओ, क्वेश्चन बनाओ, देखिए आई प्ले व्हाट यानी कि मैं खेलता हूं क्या, तो क्या खेलता है ये, फुटबॉल खेलता है। इसका मतलब फुटबॉल जो है वो इस verb का ऑब्जेक्ट ही है, इस verb का ऑब्जेक्ट ही है ये, क्योंकि ये व्हाट के आंसर को आगे कैरी कर रहा है। तो जो verb, जो verb व्हाट के आंसर को आगे कैरी करे, व्हाट का वही आंसर उस verb का ऑब्जेक्ट होगा। कितना सिंपल सा ट्रिक है ऑब्जेक्ट को पहचानने की। और ये ट्रिक जो है आपके पैसिव वॉइस में भी काम आने वाली है, क्योंकि कई सेंटेंस ऐसे आ जाते हैं जिसमें ऑब्जेक्ट है या नहीं है इस चीज का हम लोग डिसाइड ही नहीं कर पाते। तो जो verb व्हाट और हुम का आंसर देखो, एक हुम का बना देते हैं, कैसे, आई गेव हिम, मैंने दिया, क्या दिया, क्या का तो आंसर नहीं आ रहा है, मगर किसे दिया, हिम, उसे। तो हुम का आंसर जरूर आ रहा है यहां पर, तो हुम का वही आंसर आपका ऑब्जेक्ट होगा। और एक चीज और सुन लो भाई, हुम के आंसर में हमेशा आपको ज्यादातर आपको एक तो जो है वो प्रोनाउन मिलेंगे या फिर आपको कोई भी नाउन भी मिल सकती है, प्रोनाउन और नाउन भी मिल सकती है आपको वहां पर। मगर यहां पर हमने दो चीजें सीखी, क्या कि जो verb व्हाट और हुम के आंसर को कैरी करेगी वही व्हाट और हुम का आंसर उस verb का ऑब्जेक्ट होगा। अब सुनना मेरी बात कि ये ऑब्जेक्ट क्यों नहीं है, ये एडवर्बियल क्यों है। तो इस सेंटेंस को अगर आप देखोगे तो I play, I play what.
मैं खेलता हूं क्या, तो क्या का आंसर यहां कैरी नहीं हो रहा है, इसका मतलब व्हाट का आंसर नहीं आया। हुम का कैरी करके देखो, आई प्ले, आई प्ले, मैं खेलता हूं किसे, तो किसे का भी ये आंसर कैरी नहीं करता, मतलब ये व्हाट और हुम के दोनों आंसर को यहां कैरी नहीं कर रहा है। जब ये व्हाट और हुम के आंसर को कैरी नहीं कर रहा है तो फिर ये किस चीज को कैरी कर रहा है, किसके आंसर को कैरी कर रहा है, देखना। आई प्ले, आई प्ले, ये कह रहा है कि आई प्ले विथ राघव, मैं राघव के साथ खेलता हूं, है ना। तो यहां पर ये व्हाट और हुम के दोनों के आंसर को कैरी नहीं कर रहा है। तो जो व्हाट और हुम के आंसर को कैरी ना करे वो एलिमेंट एडवर्बियल ही कहलाएगा। और एडवर्बियल जो होता है वो आपके हु या फिर आपके, अ, व्हेन, आपके वेयर, आपके how, how much, how many, whenever, whatever, wherever, इन सब के आंसर कैरी करता है। तो इस, इस रेंज में से जब आप व्हाट और हुम को निकाल दोगे तो बाकी जितने भी आंसर आपकी verb कैरी करेगी वो सारे एडवर्बियल ही होंगे। जैसे व्हेन को कौन कैरी करेगा तो कोई टाइम आएगा, वेयर को कौन कैरी करेगा तो कोई प्लेस आएगा वहां पर। तो प्लेस, टाइम, रीजन, मैनर, ये सब क्या होते हैं, ये एडवर्ब ही तो होते हैं, हमने पढ़े हैं ना बुक्स के अंदर, ये सारे एडवर्ब की कैटेगरी में आते हैं मेरे दोस्त। तो कहने का मतलब ये हो गया कि यहां पर आपके व्हाट और हुम का आंसर ही ऑब्जेक्ट होता है। इसके अलावा जो answer where, when, whenever, whatever, how, how many, who, इन सबको कैरी करे वो आपकी हमेशा एडवर्बियल होती है, वो हमेशा एडवर्बियल की कैटेगरी में आता है मेरे दोस्त, ध्यान रखना। दूसरी देखो, एडवर्बियल को पहचानने का दूसरा तरीका बताऊं, जब verb के बाद में प्रेपोजिशन आ जाए, verb के बाद में जब प्रेपोजिशन आ जाती है तो प्रेपोजिशन के साथ ही सेंटेंस का बचा हुआ सारा पार्ट एडवर्बियल की कैटेगरी में चला जाएगा। जैसे यहां पर क्या हो रहा है, प्ले के जस्ट बाद में विथ आ गया तो विथ प्रीपोजिशन है तो यहां पर सेंटेंस खत्म, बाकी बचा हुआ पार्ट एडवर्बियल हो गया इसका। और ए एस हॉर्नबी ने कहा था कि एडवर्बियल जो है वो सेंटेंस पैटर्न का हिस्सा नहीं है। उन्होंने कहा था कि एडवर्बियल जो होता है वो एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन कैरी करता है, एक्स्ट्रा, एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन कैरी करता है, यानी ऐसी इंफॉर्मेशन जो सेंटेंस का महत्वपूर्ण हिस्सा नहीं है। तो जो चीज सेंटेंस के महत्वपूर्ण हिस्से में नहीं आएगी वो ए एस हॉर्नबी के अनुसार एडवर्बियल ही होगी। तो कई सारी verb जो है वो एडवर्बियल भी आगे जो है वो अपने, अ, जो है वो कैरी करती है। तो चुनिंदा verbs होती है जो ऑब्जेक्ट कैरी करती है, चुनिंदा verb होती है जो कॉम्प्लीमेंट कैरी करती है, और कुछ चुनिंदा verbs होती है जो एडवर्बियल कैरी करती है। मगर एक चीज सुनना, ये, ये डिसाइड जो है ना, ये डिसीजन मैं और आप नहीं लेंगे, ये डिसीजन verb लेगी और उस verb का सेंटेंस में यूज लेगा। आप, मैंने क्या कहा था, ग्रामर से बढ़कर यूज है, उपयोग सबसे बड़ा है। सेंटेंस में जिस तरह से उपयोग होंगे ना एलिमेंट के, वो उपयोग, अ, डिसाइड करेगा कि आपकी जो verb है वो एडवर्बियल कैरी कर रही है, वो ऑब्जेक्ट कैरी कर रही है, वो कॉम्प्लीमेंट कैरी कर रही है। ये निर्णय verb नहीं लेगी। ऐसा नहीं कि प्ले है तो प्ले हमेशा ऑब्जेक्ट ही कैरी करेगा, नहीं।
प्ले का यूज अगर सेंटेंस में कुछ अलग तरह से हुआ ना तो वो, वो प्ले जो है ना वो ऑब्जेक्ट कैरी नहीं भी करेगी, कई बार वो एडवर्बियल भी कैरी कर सकती है अपने साथ में। तो इसका निर्णय मैं और आप नहीं लेंगे, इसका निर्णय कोई, कोई निश्चित verb नहीं लेगी, कोई डिफाइंड verb ये चीज नहीं डिसाइड नहीं करेगी, ये डिसाइड करेगा उस verb का सेंटेंस में यूज कैसे हो रहा है, वो ये चीज डिसाइड करेगा। तो यहाँ पर हमने दो चीजें सीखी। क्या चीज, दो, दोनों चीजें क्या सीखी हमने? एक तो यह सीखा कि verb के बाद आने वाला हर एलिमेंट ऑब्जेक्ट की कैटेगरी में नहीं आता। Verb, अगर आपकी verb what और हुम के आंसर को कैरी करती है तो व्हाट और हुम का वही आंसर आपकी उस verb का ऑब्जेक्ट होगा। तीसरी बात क्या कि verb के बाद में कॉम्प्लीमेंट भी आ सकता है जो व्हाट का आंसर कैरी करता है। देखो हाँ, ये मैंने आपको नहीं बताया, देखो ये भी समझ लो आप। जैसे यहाँ पर देखो I am a doctor, यहाँ आप अगर आई से क्वेश्चन पूछेंगे तो क्या क्वेश्चन निकलता है? I am what, मैं हूँ क्या। तो ये भी तो यहाँ पर डॉक्टर भी तो यहाँ पर क्या क्या आंसर को कैरी कर रहा है। तो अब आप कहोगे कि सर जब डॉक्टर what के आंसर को कैरी कर रहा है, इसका मतलब ये verb जो है वो व्हाट का आंसर दे रही है यहाँ पर, और आपने अभी कहा था कि व्हाट का आंसर ऑब्जेक्ट होगा। मैं बिल्कुल अपने स्टेटमेंट से मुकर नहीं रहा हूँ, मगर एक बार सेंटेंस को ध्यान से देखो। क्या डॉक्टर जो है वो आई की पहचान है, दोनों एक दूसरे के लिए यूज हुआ है, मगर यहाँ पर देखो फुटबॉल आई है क्या या आई फुटबॉल है क्या, दोनों एक दूसरे के लिए यूज हुए नहीं। यहाँ पर एक चीज समझना है क्या कि कॉम्प्लीमेंट का रिलेशन सब्जेक्ट से होता है। कॉम्प्लीमेंट का रिलेशन, ये कॉम्प्लीमेंट है, कॉम्प्लीमेंट का रिलेशन सब्जेक्ट से होता है क्योंकि कॉम्प्लीमेंट सब्जेक्ट के लिए ही यूज में लिया जाता है या सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट के तरह ही यूज में लिया जाता है, मगर ऑब्जेक्ट का सब्जेक्ट से कोई लेना देना नहीं होता है। ऑब्जेक्ट का सब्जेक्ट से कोई लेना देना नहीं है। भले ही कॉम्प्लीमेंट what के आंसर को कैरी कर रहा है, भले ही, अ, कॉम्प्लीमेंट जो है वो मेरे द्वारा या ए एस हॉर्नबी के दिए गए उस कॉन्सेप्ट के बेस पर सही जा रहा है, मगर फिर भी एक अंतर है क्या कि डॉक्टर आई के लिए आ सकता है मगर फुटबॉल आई के लिए नहीं आ सकता। डॉक्टर तो आई हो सकता है, फुटबॉल आई थोड़ी हो सकता है। फुटबॉल एक अलग एलिमेंट है, आई एक अलग एलिमेंट है। एक इंसान कभी भी फुटबॉल नहीं बन सकता, मगर एक इंसान डॉक्टर तो बन ही सकता है ना भाई। तो ऑब्जेक्ट का कभी भी सब्जेक्ट से रिलेशन सीधे तौर पर नहीं बैठता है, मगर कॉम्प्लीमेंट का सीधा सब्जेक्ट से रिलेशन होता है, उसका verb से कोई लेना देना नहीं। हाँ, verb जरूर टेंस कैरी करती है कि भाई कौन से टेंस का है वो, मगर कॉम्प्लीमेंट आएगा सब्जेक्ट के लिए। ये, ये बेसिक चीजें हैं भाई, इसके ऊपर मैं ज्यादा आपको कोई नोट्स वोट्स नहीं दे रहा हूँ, सिर्फ ऑरली और कुछ ऐसे इस तरह से समझा रहा हूँ। कान खुले रखने हैं बस, कान खुले रखने हैं अपने, है ना। ये अगर कर लोगे ना तो बहुत कुछ सीख जाओगे आज की Class से तुम। तो अदर चीज यहाँ पर हमने क्या सीखी, हमने ये सीखी अगर आपकी verb के बाद में कैरी किया जाने वाला हर व्हाट का आंसर ऑब्जेक्ट नहीं होता। हर व्हाट कह रहा हूँ मैं, क्यों? क्योंकि कुछ what complement भी कैरी करते हैं, तो कुछ कुछ व्हाट जब कॉम्प्लीमेंट कैरी करते हैं तो सीधा आप एक बार अंदाजा लगा दो कि ये आई यानी कि सब्जेक्ट जो है वो उससे सीधा संबंध है कि नहीं है इसका। जैसे डॉक्टर का सीधा संबंध है, इसका मतलब हम यहाँ पर एक चीज और समझ गए ना क्या, कि verb से कैरी किया जाने वाला व्हाट का हर आंसर ऑब्जेक्ट नहीं होता है, हर आंसर नहीं होता। ऑब्जेक्ट वही होगा जो व्हाट से कैरी तो होगा, हुम से कैरी तो होगा, मगर उसका सब्जेक्ट से सीधा रिलेशन नहीं होगा, उसका रिलेशन verb से होगा। ध्यान रखना ये चीज, जबकि कॉम्प्लीमेंट का रिलेशन सब्जेक्ट से होता है। ये कुछ इंपॉर्टेंट चीजें हैं और ये जब हम नहीं सीखेंगे ना, जब तक हम इन चीजों के ऊपर पकड़ नहीं बनाएँगे ना, तब तक ग्रामर के सारे टॉपिक आपके लिए मुश्किल है। भले आप कहीं से किधर से भी कुछ भी पढ़ लो, ये बड़े लेवल के एग्जाम के लिए जब जा रहे हो ना, तो हमारे जो कहते हैं ना कि जब आप युद्ध करने जाते हो ना, तो राजा अपने दम पर युद्ध नहीं करता है, राजा अपने कुछ चुनिंदा सेनापतियों के दम पर युद्ध नहीं करता है, राजा युद्ध करता है अपनी सेना के ऊपर, सेना के ऊपर। उस हजारों लाखों सेना का जो बल है ना, वो राजा को युद्ध जिताने में बहुत बड़ा योगदान देता है। इसलिए सेनापति जो होते हैं ना, बड़े-बड़े जो बड़े-बड़े जो टॉपिक है ग्रामर के, आप नाम देख करके सेलेक्ट मत करो, आप उनके अंदर जाकर के उनके बेसिक चीजों को देखो, क्योंकि सेनापति युद्ध नहीं जिताएँगे, सेना युद्ध जिताएगी। आपके बेसिक जो है ना वो आपको आपके एग्जाम क्लियर करवाएँगे। इसके ऊपर सोचना, थोड़ा सा जोर देना, काम करना इसके ऊपर। मेरा देखो, मैं तो ए, एक मैं तो एक बड़े भाई की नजरिए से, एक मेंटर की नजरिए से, एक उस हैसियत से आपको ये सारी चीजें बताता हूँ। आप मेरे ऊपर कितना फोकस करते हैं, मेरी बातों को कितना ऑब्जर्व करते हैं, ये तो आप खुद भी फील कर रहे होंगे कि मैं जो कह रहा हूं वो सही है कि नहीं है। हम कहीं भी कोचिंग्स में, किसी भी यूट्यूब से, किसी भी बुक से टॉपिक सीधा शुरू कर देते हैं, पढ़ लेते हैं। जब पढ़ करके जब हम एग्जाम में जाते हैं या कोई प्रैक्टिस शीट के अंदर हम जब बैठते हैं ना, तो हमें पता चलता है कि ये क्या है, वो क्या है, ये क्यों नहीं हुआ, वो क्यों नहीं हुआ। फिर आत्ममंथन करते हैं ना, तो फिर चल, फिर हमें फील होता है कि नहीं यार, कुछ तो था, कुछ तो था जो हमने मिस कर दिया। और ये वही कुछ है जो तुम मिस करते हो हर एक टॉपिक के अंदर। मगर यहाँ Digital tyari से अगर जुड़े रह-, रहोगे ना, तो ये यहाँ से सीधा मिलेगा, सीधा प्रसाद, मंदिर से निकल के सीधा प्रसाद आएगा तुम्हारे पास। ध्यान रखना इन चीजों का। चलिए आगे चलते हैं, एस हॉर्नबी के ऊपर थोड़ा सा और डिस्कस कर लेते हैं। एस हॉर्नबी का चौथा पैटर्न जो है वो ये कहता है S plus V plus I O D O. देखो यहां पर S plus V plus I O D O, ये पैटर्न है, ये फिक्स है, ये एस हॉर्नबी ने दिया है, इसलिए हम इनको पढ़ रहे हैं। और ये verb को कितना, देखो verb के कितने कॉन्सेप्ट हैं जो यहाँ खड़े खड़े हमने इस एक सेशन के अंदर एस हॉर्नबी के बेस पर ही हमने समझ लिए, तो कितनी कड़ी काम की चीज है ये तुम्हारे। देखो एस हॉर्नबी ने कहा कि कुछ verb ऐसी होती है जो व्हाट का आंसर भी देती है और ये हुम का आंसर भी देती है। देखो तो जो हुम का आंसर देगी वो तो होगा तुम्हारा आई, आई ओ। आई ओ का मतलब क्या हो गया, इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट। इसको क्या कहेंगे, इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट। और डीओ का मतलब डायरेक्ट ऑब्जेक्ट। तो जो व्हाट का आंसर होगा वो तुम्हारा डायरेक्ट ऑब्जेक्ट होगा।
ठीक है ना। यानी यहां देख लो, इजीली लिख लो आप, व्हाट जो होगा वो आपका होगा डीओ और हुम का आंसर जो होगा वो होगा तुम्हारा आईओ, यानी डायरेक्ट ऑब्जेक्ट इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट। तो कुछ verb ऐसी होती है जो एक नहीं बल्कि दो दो ऑब्जेक्ट कैरी करती है, और दोनों ऑब्जेक्ट कैरी करती है ना तो दोनों ऑब्जेक्ट का सब्जेक्ट से रिलेशन सीधा नहीं होता है। कैसे, एक सेंटेंस देखो, जैसे मैं कह सकता हूं कि I gave him some money. बिल्कुल बेसिक सेंटेंस ले रहा हूं, एकदम छोटे छोटे प्यारे प्यारे से सेंटेंस जो समझने के लिए हमारे लिए पर्याप्त है। देखो, I subject, gave verb, I gave what, I gave some money, तो ये व्हाट का आंसर दे रहा है। I gave हुम, किसको, तो ये आपका हुम का आंसर दे रहा है। तो जो हुम का आंसर देगा वो हो गया आई ओ, जो व्हाट का आंसर देगा वो हो गया डी ओ। तो यहाँ गेव जो है वो ऐसी verb है जो एक नहीं दो दो ऑब्जेक्ट कैरी करती है। ये एस हॉर्नबी ने कहा था। जो व्हाट का आंसर देगा वो हो जाएगा डायरेक्ट ऑब्जेक्ट, जो हुम का आंसर देगा वो हो जाएगा इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट। और अब देखो, सम मनी आई से रिलेशन है, आई मतलब इंसान पैसे हो सकता है नहीं हो सकता है, तो यहां पर डायरेक्ट रिलेशन नहीं है। हिम उसे, उसे और आई तो दोनों अलग अलग प्रोनाउन है, दोनों का एक दूसरे से रिलेशन नहीं है, मतलब सीधे तौर पर दोनों का रिलेशन भी नहीं आ रहा है। और हुम का रिलेशन तो वैसे भी सब्जेक्ट से हो ही नहीं सकता, ये तो हमने कहा ही नहीं था। हमने व्हाट वाले का जरूर कहा था कि व्हाट वाला जो आंसर होता है ना वो हर व्हाट का आंसर ऑब्जेक्ट नहीं होता, क्योंकि कुछ व्हाट के आंसर कॉम्प्लीमेंट भी होता है, और ये हमने पिछली वाली स्लाइड में एस हॉर्नबी अंकल के बेस पर सीख लिए हैं। ठीक है, चलते हैं आगे नेक्स्ट। और अगला जो लास्ट पैटर्न है वो है S plus V plus O plus C pattern. यहां पर एक चीज ध्यान रखना, यहां पर जो सी जो है ना कॉम्प्लीमेंट, ये यहां पर सब्जेक्ट की पहचान नहीं है, ये इस ऑब्जेक्ट की पहचान होगा। बिल्कुल क्या समझे, एक चीज समझे कि जब सेंटेंस में S plus V plus C होता है, खाली S plus V plus C जो यहां पे था, देखो कहां गया, ये रहा। जब S plus V plus C होता है ना तो ये C जो होता है वो इस सब्जेक्ट के लिए ही यूज में लिया जाता है, ठीक है। मगर जब S plus V plus O plus C आता है, यानी ऑब्जेक्ट के बाद में अगर कॉम्प्लीमेंट आता है तो वो कॉम्प्लीमेंट सब्जेक्ट के लिए यूज में नहीं लिया जाएगा, वो ऑब्जेक्ट के लिए यूज में लिया जाएगा, ठीक है ना, ध्यान रखना। कैसे, I left this box empty, I left this box empty. तो यहां पर आप देखोगे तो I left, I left what, तो ये आ गया आपके व्हाट का आंसर, तो ये तो ऑब्जेक्ट हो गया, एम्प्टी खाली है ना।
ठीक है ना, खाली छोड़ दिया। तो खाली जो है ना वो क्या छोड़ दिया, आई को खाली नहीं छोड़ दिया, बॉक्स खाली छोड़ दिया उसने, एम्प्टी खाली छोड़ दिया उसने बॉक्स। ठीक है, तो यहां पर आप एक चीज समझाओगे कि ये कॉम्प्लीमेंट जो है ये सब्जेक्ट का कॉम्प्लीमेंट नहीं है, ये इस ऑब्जेक्ट का कॉम्प्लीमेंट है मेरे दोस्त। किसका कॉम्प्लीमेंट है ये? ऑब्जेक्ट का कॉम्प्लीमेंट है। ठीक है, तो यहां पर हमने एएस हॉर्नबी के पैटर्न से verb के वो बेसिक सीखे हैं जो हमारे verb को स्टार्ट करने में दिक्कत देते हैं, जो verb के बड़े कॉन्सेप्ट को समझने में दिक्कत देते हैं, जो verb के कई सारे प्रारूपों को समझने में दिक्कत करते हैं, जो verb को एडवांस लेवल तक कैरी करने में दिक्कत करते हैं। मगर अब जब ये सेशन आप लोग बड़े इत्मीनान के साथ में देखोगे तब आप verb से रिलेटेड कोई भी ऐसी चीज नहीं होगी जो आपको परेशान करेगी या जिससे आप इफेक्ट होने वाले हो। इसी उम्मीद और इसी आशा के साथ में जो है वो, और साथ में एक छोटे से प्रॉमिस के साथ कि कल वापस आऊंगा और verb की इस रथ यात्रा को मैं दोबारा आगे लेके जाऊंगा। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, जय जय राजस्थान दोस्तों।